सभी भाइयों और बहनों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त राहुल और ये क्लास है साइकोलॉजी की, या आप cdp कह सकते हो, जो कि आपको कुछ कुछ टाइम पे मिलती है। जैसे कि आपके बहुत सारे मैसेज आए तो मुझे लगा कि क्लास बनानी चाहिए। तो थैंक यू सो मच इतना ज़्यादा सपोर्ट करने के लिए, प्यार करने के लिए वीडियोस को। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। आपका पहला क्वेश्चन कहना चाहता है, किस स्थान पर प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला, मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला वो भी प्रथम, अगर ये आपके दिमाग में आए ना तो आपके दिमाग में आना चाहिए विलियम वुंट। थोड़ी hindi थोड़ी इंग्लिश, ठीक है। अभी भैया विलियम वुंट कौन है? ये मनोविज्ञान के जनक हैं। पहले मैं जेम्स को समझता था, मगर अब फाइनली क्लियर है कि विलियम वुंट ही मनोविज्ञान के जनक हैं, ठीक है, याद रखना। तो इन वुंट साहब ने 1879 लिप्जिंग शहर जर्मनी में, कहाँ पर? जर्मनी में कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय में प्रथम प्रयोगशाला खोली थी। और इन्होंने किस पे अध्ययन किया था? चेतन मन पे। और संरचनावाद के जनक कहलाते हैं ये, संरचनावाद के जनक कहलाते हैं। और इनके शिष्य थे दो, एक तो थे स्टेनले हॉल और एक थे कौन? एक तो स्टेनले हॉल थे, एक टिचनर थे, ठीक है। इतना याद रख लोगे, हर एक फैक्ट पूछा गया है, मजा आ जाएगा, स्टार लगा देना, इतना अच्छा क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है। नेक्स्ट, जर्मनी के विलियम वुंट जाने जाते हैं। देखो कहाँ के थे? जर्मनी के। विलियम वुंट किस लिए जाने जाते हैं? कंप्यूटर के क्षेत्र में कार्य करने के लिए, गलत। चिन्ह सिद्धांत तो किसका था? टॉलमैन का था। टॉलमैन, टॉलमैन ने क्या दिया था? चिन्ह सिद्धांत, ठीक है। तो एक और तीन में से आपको बताना है। वैसे मैंने भी आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में एक्सप्लेन किया था कि क्यों जाने जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो जवाब देंगे आप comment box में, ठीक है। प्लीज़ वीडियो शेयर करना जितना ज़्यादा हो सके। किशोरावस्था में बालक अच्छे से तैयार होता है, दर्पण में अपना चेहरा को निरंतर देखता है और केवल अपने आप से प्यार करता है। तो फ्रायड, सिगमंड फ्रायड, मनोविश्लेषणवाद, मनोविश्लेषणवाद, फ्रायड को दिमाग में आती मनोविश्लेषणवाद आना चाहिए दिमाग में। इड, ईगो, सुपर ईगो, ठीक है, ये आना चाहिए दिमाग में। और अचेतन, ये अर्धचेतन, और फिर ये आता है चेतन मन, तीन मन थे इसके हिसाब से, ठीक है, ये आना चाहिए आपके दिमाग में, ठीक है। अब देखो क्या होता है कि किशोरावस्था जब होती है ना, आप बारह से अठारह के बीच में, तो हर कोई अपने आप से प्यार करने लग जाता है, ऐसा लगता है उसे कि सारी दुनिया उसे ही देख रही है, ठीक है। तो ये क्या होता है? आत्ममोह होता है। क्या होता है? आत्ममोह, ठीक है, इसे याद रखेंगे। आंसर हो जाएगा टू।
और इनके शिष्य थे, उनका क्या नाम था बताओ? अंतर्दर्शन और बहिर्दर्शन किसने दिया है, ये आप बताओगे अगर हो सके तो। अंतर्दर्शन और बहिर्दर्शन किसने दिया है, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा चलो ऊपर वाले का ना थोड़ा सा मैं और एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक चीज़ याद रखना, जो मैं कह रहा था ना कि इनके शिष्य थे, सिगमंड फ्रायड के शिष्य थे, उनका नाम क्या था? युंग। क्या नाम था? युंग। और उन्होंने ना क्या दिया था, याद रखना, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, ये दो मुखी दिए थे, ठीक है। उन्होंने वर्ड एसोसिएशन टेस्ट भी दिया था 1910 में। ये आपके वर्ग दो का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, समावेशी शिक्षा स्वागत करता है। समावेशी शिक्षा को क्या कहते हैं इंग्लिश में? Inclusive education, inclusive education, inclusive education, ठीक है। केवल अक्षमता सीखने वालों का, केवल वे वाले तो हमेशा काट दिया करो, मैंने आपको हज़ार बार बताया, सौ परसेंट नहीं तो निन्यानवे परसेंट तो केवल वाले गलत होते हैं। ये काट दो, ये काट दो, ये काट दो, एक सेकंड में आंसर आ गया। अक्षमता मतलब पता है क्या, अगर किसी बच्चे में कोई परेशानी है, मतलब दिव्यांग है, मतलब पैरों से थोड़ी सी प्रॉब्लम है, आंखों से प्रॉब्लम है, सुनने में प्रॉब्लम, या अक्षमता रहित मतलब सामान्य बच्चा है, तो दोनों तरह के बच्चों को स्वागत करता है इंक्लूसिव एजुकेशन, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। और समावेशी शिक्षा क्या कहती है कि शिक्षक क्या है, शिक्षक एक सुविधा प्रदाता है, सुविधा प्रदाता है, या इंग्लिश में बोलते हैं फैसिलिटेटर, फैसिलिटेटर। आप लोग बताना प्लीज़ आज कि आप लोगों को ये इंग्लिश में मैं बताता हूँ तो ये अच्छा लगता है या थोड़ा और ज़्यादा आप लोगों के ऊपर लोड डाल देता है, तो ये चीज़ बताना। अगर इंग्लिश में अच्छा लगता होगा एक्स्ट्रा फैक्ट्स अलग से और बताना तो तो बताऊंगा इंग्लिश में भी, नहीं तो hindi में ही चलने देंगे क्लास, ठीक है। नेक्स्ट, दृष्टिबाधित मतलब जिनके लिए हम क्या यूज करते हैं, ब्रेल सामग्री, जिनकी आंखों से प्रॉब्लम जिनकी होती है ना। विद्यार्थियों की शिक्षा के लिए क्या आवश्यक नहीं है, मतलब इसमें तीन चीज़ें आवश्यक होंगी, एक नहीं होगा। देखो अबेकस का तो यूज करते हैं गिनती वगैरह सिखाने में, तो बहुत ज़्यादा आपके लिए मतलब दृष्टिबाधितों के लिए अच्छा है। कागज़ पर ब्रेल लिपि जो कि लुइस ब्रेल ने दी थी, ये भी अच्छा है। और ब्रेल डे कब मनाते हैं? चार जनवरी। और ब्रेल में कितने बिंदु होते हैं ये पूछा जाता है, छः बिंदु होते हैं इसमें। श्रव्य कैसेट सही है, अगर दिख नहीं रहा तो सुन के पढ़ लेगा, ठीक है। अब छोटे अक्षरों में छपी किताब, इसका तो कोई मतलब नहीं है दृष्टिबाधितों के लिए, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। और एक चीज़ याद रखना, एक क्वेश्चन बहुत आता है, श्रव्य बाधित, अगर मतलब दोनों कानों से श्रव्य बाधित है तो वो कितनी साउंड की आवाज़ को नहीं सुन सकता, तो वो नहीं सुन सकता सत्तर डेसिबल की, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी याद रखना, 2016 के अधिनियम के हिसाब से एक नया अधिनियम आया था जिसमें 21 अक्षमताओं को वर्णित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप मानसिक रूप से सचेत हुए बिना भी जटिल व्यवहार संपर्क कर सकते हैं। मतलब आप मानसिक रूप से सचेत नहीं हो, फिर भी आप जटिल व्यवहार कर रहे हो। ये पता है किस तरीके से? इस तरीके से हो, आप कार चलाते हो, ठीक है, तो कार चलाते हो और एक दिन ऐसा हुआ कि आप सो के उठ के आई, मानसिक रूप से सचेत नहीं थे और किसी ने कह दिया अरे इस कार को थोड़ा पार्क कर लो, तो आपने आदत बना ली है कार को चलाने की, क्या बना ली आदत। और जिस चीज़ की हमें आदत पड़ जाती है ना, अगर हम मानसिक रूप से सचेत भी नहीं तो फिर भी हम उस चीज़ को कर देंगे। अब ऐसे से देखो ए बी सी डी है, अब बच्चों से पूछना तो बच्चे तो सुनाने में दिक्कत करते हैं, आप मानसिक रूप से सचेत नहीं हो फिर भी अगर आपसे कोई पूछ लेगा तो भी आप बिल्कुल सही सुना दोगे। तो ये सब क्या है, आपकी आदत में आ गई है, ठीक है। तो आदत अच्छी होना बहुत ज़रूरी है, तो अच्छी चीज़ों की आदत डालो ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। एक बार आदत पड़ गई ना अच्छी चीज़ों की, जैसे देखो अभी कितना टाइम हुआ है, अभी हो रहा है बारह पैंतालीस, तो अब आदत ऐसी पड़ गई है रात को जगने की, तो अब सोया ही नहीं जाता, नींद आती नहीं, तो अच्छी चीज़ों की आदत डालो। ऐसा नहीं कह रहा कि ये अच्छी आदत है, सुबह उठ के पढ़ना चाहिए जितना ज़्यादा हो सके। सम्मान और प्रतिष्ठा बना व्यक्ति के लिए अभिप्रेरणा की तरह कार्य करते हैं, ये किस श्रेणी में आते हैं? एक चीज़ बताना चाहूँगा, स्किनर का नाम याद रखना। स्किनर ने कहा था अभिप्रेरणा सर्वोत्तम राजमार्ग है। क्या है? राजमार्ग का है। अभिप्रेरणा को क्या कहा है? राजमार्ग, ठीक है, याद रखना स्किनर का। और ये सम्मान और प्रतिष्ठा क्या होती है? ये जुड़ी होती है आपकी सामाजिक से। किससे? सामाजिक से, ठीक है, याद रखना। आंसर क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखो मिलान करना है इसमें। समीपस्थ दूरस्थमुखी, इसे पता है क्या कहेंगे? इसे कहेंगे प्रॉक्सिमो डिस्टल इंग्लिश में, ठीक है। तो इसका होगा शरीर के केंद्र से बाहर की ओर। देखो ऐसे समझा करो, दूर, दूराभिमुखी का मतलब क्या होगा? दूर हो तो केंद्र से दूर हो, बाहर की ओर हो, तो ए का हो जाएगा फोर, ठीक है। सिरह पदानुमुखी, तो सिर से पैर की ओर, बी का हो जाएगा टू। अंतर्व्यक्तिक भिन्नताएं, किसी बच, इसको पता है क्या कहते हैं? इसको कहते हैं सेफलोकॉडल। अंतर्व्यक्तिक भिन्नताएं ये होता है इंटरपर्सनल स्किल, ये होती है किसी अकेले बच्चे में विकास की दर विभिन्न क्षेत्रों की अपेक्षा दूसरे में भिन्न हो सकती है। मतलब खुद ही एक बच्चे में ही तुलना करना, मतलब एक बच्चे के एरियाज में तुलना करना। तो सी का क्या हो जाएगा? तीन। डी का क्या हो जाएगा? अंतराव्यक्तिक, इसे कहते हैं इंट्रापर्सनल। ये क्या होगा? विभिन्न बच्चे भिन्न भिन्न दर से बढ़ते हैं, तो ये इसका हो जाएगा एक, ठीक है। इस तरीके से आप मिलान कर लोगे इसका। नेक्स्ट, अब देखो ये मिलान करना है इसमें भी। मनोविश्लेषणवाद मैंने आपको बताया था सिगमंड फ्रायड।
Id ego super ego, id ego super ego. और इन्होंने दो ग्रंथियाँ बताई हैं, कौन कौन सी? इरोस और थानोटोस। थानोटोस वाली मृत्यु होती है, ये जन्म के लिए होती है। और दो इन्होंने वो बताई थी, एक तो ओडिपस और इलेक्ट्रा ग्रंथि, ओडिपस लड़के में, इलेक्ट्रा लड़की में, ठीक है, इतना याद रखना। गेस्टाल्टवाद वर्दीमर 1912, याद रखना। गेस्टाल्टवाद का मतलब क्या होता है? समग्र देखना किसी भी चीज़ को। गेस्टाल्टवाद में किसका नाम सबसे ज़्यादा आता है? कोहलर का। उन्होंने प्रयोग किया था चिंपैंजी, जिसका की नाम था सुल्तान, उस पर। निर्मितवाद से मतलब क्या है? लेव वाइगोत्स्की। और निर्मितवाद में और किसका नाम आता है? प्याजे का भी नाम आता है, याद रखना, एक साथ नहीं आएगा मगर। व्यवहारवाद किसका है? हल्का। व्यवहार शब्द किसने दिया था ये आ जाए आपसे पूछने के लिए, तो व्यवहार दिया शब्द दिया था मैकडूगल ने, ठीक है। और व्यवहारवाद के जनक कौन है? तो वो वाटसन कहलाते हैं, जिन्होंने कि बहिर्दर्शन विधि दी थी। क्या दी थी? बहिर्दर्शन। और विलियम वुंट ने क्या दी थी? अंतर्दर्शन। तो ये बिल्कुल ही मक्खन टाइप क्वेश्चन है, स्टार लगा देना। डैश बाल्यावस्था के दौरान अपने और दूसरे के नज़रिए में फर्क करने की अयोग्यता को दर्शाता है। बाल्यावस्था की बात कर रहा है। केंद्रस्थ, ईगोसेंट्रिज्म, जीववाद, ये सब किससे रिलेटेड है? प्याजे। प्याजे ने कितनी स्टेज बताई? चार। कहाँ के रहने वाले थे? स्विट्जरलैंड के। दो लड़की और एक लड़का था इनका, उन पर प्रयोग किए थे। ये किस अवस्था की बात कर रहा है? इन्होंने चार अवस्था दी थी। पहली अवस्था थी संवेदी पेशी, दूसरी थी पूर्व संक्रियात्मक, तीसरी थी मूर्त, चौथी थी अमूर्त संक्रियात्मक। समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? प्लीज़ प्रेशर लेके मत पढ़ना, मौज से पढ़ना। अगर यहाँ तक अगर आप लोगों ने वीडियो देख ली ना जिसने भी, तो एक चीज़ आप मेरी तरफ से लिख सकते हो कि आपका पेपर कोई नहीं रोक रहा, क्योंकि इतनी ज़्यादा फैक्ट्स को सुनना ना अपने आप में एक बहुत ही महान काम है। हर कोई नहीं झेल सकता इतना, तो आप झेल रहे हो ना, मतलब आप बहुत ज़्यादा सीरियस हो। बताना आपने अगर यहाँ तक वीडियो देखी तो लिखना कि हाँ सर मैं देख रहा था इस तरीके से, या देख रही थी। तो एक पूर्व संक्रियात्मक में आएगा कि अपने और दूसरे के नज़रिए में फ़र्क नहीं कर पाता बच्चा। ये क्या होता है? दो से सात, इसे क्या कहते हैं? ईगोसेंट्रिक। और इसी अवस्था में क्या आता है? एनिमिज्म। मतलब पता है क्या, वो कहेगा रास्ते पर चला कि मेरे साथ साथ सूरज चल रहा है। अगर छोटी बच्चियाँ क्या होती हैं, डॉल को खाना खिलाती हैं, अपने साथ सुलाती हैं, तो वो निर्जीव को भी सजीव मानने लग जाता है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। केंद्रस्थ क्या होता है? मतलब एक ही चीज़ पे सारी चीज़ों को मिला के केंद्रस्थ, एक ही पॉइंट पे देखना, अलग अलग पॉइंट्स को ना समझ पाना, उसे कहते हैं सेंट्रिज्म, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी, याद रखना। इतने ही क्वेश्चन थे, प्लीज़ आज बताना अच्छी लगी है वीडियो या नहीं लगी है, और ये बता देना कि अच्छा एक काम करना, प्याजे की स्टेजेस लिखना आप लोग, प्याजे ने कौन कौन सी स्टेजेस दी हैं, ठीक है, नाम लिख देना उनके, ठीक है, या प्याजे के बारे में जितना भी जानते हो आप वो सब लिखना, खुद कोशिश करना कितना जानते हो, कितना लिख सकते हो अगर लिखने को दे दे तो, ठीक है। अपना और अपनों का ध्यान रखना, वीडियो को शेयर करना। बाकी जय हिंद, जय भारत।